Hello everyone, welcome to Knowledge Mall. तो आज की जो वीडियो है, आज का एम सी क्यू टेस्ट है, वो आधुनिक भारत में शिक्षा का विकास से संबंधित एम सी क्यू टेस्ट है। हालांकि जब आप मैंने होमवर्क दिया था आप लोगों को तो दो चैप्टर दिया था कि भारत में शिक्षा का विकास और आ, समाचार पत्र का विकास या फिर प्रेस का विकास, इन दोनों ही चैप्टर को पढ़ने के लिए दिया था। लेकिन क्वेश्चन इसमें काफ़ी हो चुके थे, इसीलिए मैंने सोचा कि थोड़ा बोरिंग हो जाएगा और इसीलिए एक ही चैप्टर लिया मैंने कि भारत में शिक्षा का विकास। तो नेक्स्ट में फिर से आप रिवीजन कर लीजिएगा समाचार पत्रों का विकास। ओके, तो चलिए लगाते हैं आज का टेस्ट। क्वेश्चन है पहला कि भारत में अंग्रेजों ने सर्वप्रथम मदरसा कहाँ स्थापित किया था? आंसर है ऑप्शन ए कोलकाता में। सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में वारेन हेस्टिंग्स ने मुस्लिम शिक्षा सुधार करने के लिए कोलकाता में प्रथम मदरसा की स्थापना की थी। भारत में आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता किसे कहा जाता है? आंसर है ऑप्शन ए चार्ल्स ग्रांट को। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक कौन थे? आंसर है option C sir William Jones. सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में वॉरेन हेस्टिंग्स के सहयोगी सर विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की थी। वाराणसी में प्रथम संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना किसने की? आंसर है इसका ऑप्शन बी जोनाथन डंकन। सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में बनारस के ब्रिटिश रेजिडेंट जोनाथन डंकन के प्रयासों के फलस्वरूप बनारस में प्रथम संस्कृत कॉलेज खोला गया। निम्नलिखित में से किसे पेरिस की रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता प्रदान की गई थी? आंसर है ऑप्शन सी माइकल मधुसूदन दत्त को। पेरिस की एशियाटिक रॉयल सोसाइटी की सदस्यता माइकल मधुसूदन दत्त को प्रदान की गई थी। निम्नलिखित अंग्रेजों में से कौन जिसने सर्व सर्वप्रथम भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था? आंसर है ऑप्शन ए चार्ल्स विल्किंस ने। वॉरेन हेस्टिंग्स के काल में चार्ल्स विल्किंस ने भगवत गीता का अंग्रेजी अनुवाद किया था, जिसकी प्रस्तावना स्वयं वॉरेन हेस्टिंग्स ने लिखा था। हितोपदेश का भी अगर पूछा जाए तो हितोपदेश का भी प्रथम अंग्रेजी अनुवाद चार्ल्स विल्किंस ने ही किया था। निम्नलिखित में से किसने कालिदास की प्रसिद्ध रचना अभिज्ञान शकुंतलम का पहली बार अंग्रेजी में अनुवाद किया था? आंसर है option D sir William Jones ने। Sir William Jones Warren Hastings के समय कोलकाता उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश नियुक्त हुए। इसकी प्रेरणा पर सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना हुई। सत्रह सौ नवासी ईस्वी में कालिदास रचित अभिज्ञान शकुंतलम का अंग्रेजी में अनुवाद किया एवं इसके पांच संस्करण प्रकाशित किए गए।
ब्रिटिश सरकार के किस अधिनियम ने सबसे पहली बार भारत में शिक्षा के लिए एक लाख रुपए दिए थे? आंसर है ऑप्शन बी, चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह। अठारह सौ तेरह का चार्टर अधिनियम के तहत कंपनी ने पहली बार शिक्षा के प्रति सरकारी उत्तरदायित्व उठाया। प्रतिवर्ष शिक्षा के लिए एक लाख रुपए खर्च करने की व्यवस्था इस अधिनियम में की गई। अगर आप सिक्सटी सेवन्थ B P S C की तैयारी कर रहे हैं तो सिक्सटी सेवन्थ B P S C के लिए पंद्रह प्रैक्टिस सेट दिए जा रहे हैं डेढ़ सौ क्वेश्चंस के साथ, जिसके पी डी एफ का प्राइस रखा गया है मात्र वन नाइन्टी नाइन रुपी। आपको पेमेंट के लिए दिए गए क्यू आर कोड का इस्तेमाल करना है या फिर दिए गए अकाउंट नंबर का, और उसका स्क्रीनशॉट आप दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर सेंड करें। वुड डिस्पैच के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? आंसर है इसका ऑप्शन बी, केवल एक और दो की सहायक अनुदान व्यवस्था यानी कि ग्रांट्स इन एड शुरू की गई और विश्वविद्यालयों की स्थापना की सिफारिश की गई। तीसरा ऑप्शन गलत है। यहाँ पे दिया गया है कि शिक्षा के सभी स्तरों पर शिक्षण माध्यम के रूप में अंग्रेजी की सिफारिश की गई, तो यहाँ पे ये गलत है क्योंकि उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी हो ऐसा किया गया, लेकिन देशी भाषाओं को भी प्रोत्साहन किया जाए, ये बात इसमें कही गई कि उच्च शिक्षा को अंग्रेजी भाषा के माध्यम से दिए जाने पर बल तो दिया गया, लेकिन साथ ही साथ देशी भाषा के विकास को भी महत्व दिया गया। फिर है ये चीज, ये लाइन भी आप याद रखें क्योंकि हो सकता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को थोड़ा घुमाकर पूछ लिया जाए कि ये जो है निजी शिक्षा क्षेत्र में निजी प्रयास प्रयासों को प्रोत्साहित हेतु अनुदान सहायता यानी कि ग्रांट्स इन एड की पद्धति चलाने की जो योजना बनाई गई, तो ये किस में, तो ये वुड डिस्पैच में ही चलाई गई थी। तो ये ये इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है। और लंदन विश्वविद्यालय के आधार पर बम्बई, कलकत्ता और मद्रास में तीन विश्वविद्यालय स्थापित करने की योजना बनाई गई। और ये जो घोषणा पत्र था वो डिस्पैच का, तो इसे भारत में अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। चार्ल्स वुड का आदेश पत्र निम्नलिखित में से किससे संबंधित था? आंसर है ऑप्शन ए, शिक्षा से। वुड घोषणा पत्र बोर्ड ऑफ कंट्रोल के अध्यक्ष चार्ल्स वुड द्वारा उन्नीस जुलाई अठारह सौ चौवन में जारी किया गया था। इस घोषणा पत्र में भारतीय शिक्षा पर एक व्यापक योजना प्रस्तुत की गई जिसे वुड का डिस्पैच कहा गया। हंटर कमीशन की रिपोर्ट में विकास पर विशेष जोर दिया गया। आंसर है ऑप्शन सी, प्राथमिक शिक्षा को। अठारह सौ चौवन ईस्वी के पश्चात शिक्षा के क्षेत्र में हुई प्रगति की समीक्षा करने के लिए अठारह सौ बिरासी ईस्वी में डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की अध्यक्षता में एक आयोग नियुक्त किया गया। इस आयोग की रिपोर्ट में प्राथमिक शिक्षा के सुधार एवं विकास पर विशेष जोर दिया गया। नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन की स्थापना कब हुई?
आंसर है ऑप्शन डी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छह को। राष्ट्रीय शिक्षा के क्षेत्र में सर्वप्रथम उन्नीस सौ पाँच में रंगपुर नेशनल स्कूल की स्थापना हुई। सोलह नवंबर उन्नीस सौ पाँच को कोलकाता में एक सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस सम्मेलन में राष्ट्रीय साहित्यिक, वैज्ञानिक और तकनीकी शिक्षा देने के लिए राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना का फैसला हुआ। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छह को राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना की गई। सैडलर आयोग संबंधित था। आंसर है ऑप्शन बी शिक्षा से। सैडलर आयोग शिक्षा से संबंधित था। उन्नीस सौ सत्रह में सरकार ने कोलकाता विश्वविद्यालय की संभावनाओं का अध्ययन तथा रिपोर्ट के लिए एक आयोग नियुक्त किया। डॉक्टर एम ई सैडलर इसके अध्यक्ष थे। इस आयोग का यह विचार था कि यदि विश्वविद्यालय शिक्षा पर सुधार करना है तो माध्यमिक शिक्षा का सुधार आवश्यक है। शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सैडलर विश्वविद्यालय आयोग कब नियुक्त किया? आंसर है ऑप्शन बी उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में। उन्नीस सौ दो ईस्वी में लॉर्ड कर्जन ने दो भारतीय सदस्यों को सम्मिलित करते हुए एक विश्वविद्यालय आयोग का गठन किया। वे कौन थे? आंसर है ऑप्शन डी सैयद हुसैन बिलग्रामी एवं न्यायमूर्ति गुरुदास बनर्जी। उन्नीस सौ दो में थॉमस रैले की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग गठन किया गया था। इस आयोग के सदस्यों में से दो भारतीय सदस्य सैयद हुसैन बिलग्रामी तथा न्यायमूर्ति बनर्जी को भी नियुक्त किया था। इस आयोग की सिफारिश विश्वविद्यालय की स्थिति एवं उच्च शिक्षा के संबंध में सुझाव देना था और इसी समिति द्वारा दिए गए सुझाव पर विश्वविद्यालय अधिनियम उन्नीस सौ चार लाया गया। लॉर्ड मैकाले संबंधित थे। आंसर है ऑप्शन ए अंग्रेजी शिक्षा से। भारत की शैक्षणिक नीति में फिल्ट्रेशन थ्योरी के प्रतिपादक थे। आंसर है ऑप्शन बी मैकाले। भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव किससे पड़ी? आंसर है ऑप्शन बी उन्नीस सौ पैंतीस के मैकाले के स्मरण पत्र से। भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव अठारह सौ पैंतीस के मैकाले के स्मरण पत्र से पड़ी। भारत में प्रथम तीन विश्वविद्यालय कोलकाता, मद्रास, मुंबई की स्थापना किस वर्ष हुई? आंसर है ऑप्शन ए अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में। लंदन विश्वविद्यालय के आधार पर कोलकाता, मुंबई और मद्रास में तीन विश्वविद्यालय स्थापित करने की योजना वुड्स, सॉरी यहाँ पे गुड्स नहीं वुड्स होगा, वुड्स की घोषणा पत्र अठारह सौ चौवन में सम्मिलित थी, जिसका मुख्य कार्य परीक्षाएं संचालित करना और उपाधियां देना होता था। अठारह सौ सत्तावन में यह विश्वविद्यालय अस्तित्व में आया। किसके सतत प्रयत्नों से मुंबई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना हुई?
आंसर है ऑप्शन सी डी के कर्वे के प्रयत्न से। डी के कर्वे के सतत प्रयत्नों से उन्नीस सौ सोलह में मुंबई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। ये महाराष्ट्र में सामाजिक सुधार एवं सामाजिक कार्यकर्ता थे। डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना से कौन संबंधित है? आंसर है ऑप्शन सी बाल गंगाधर तिलक। निम्नलिखित में से किसे सर्वप्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय घोषित किया गया? आंसर है ऑप्शन बी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास निम्न में से किसने किया था? आंसर है ऑप्शन ए लॉर्ड हार्डिंग ने। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास चार फरवरी उन्नीस सौ सोलह को बसंत पंचमी के दिन तात्कालिक वायसराय लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा किया गया था। निम्नलिखित में से किसने भारतीय विश्वविद्यालयों में धार्मिक शिक्षा के लिए प्रबल रूप से वकालत की थी? आंसर है इसका ऑप्शन डी मदन मोहन मालवीय ने। भारतीय विश्वविद्यालयों में धार्मिक शिक्षा के लिए मदन मोहन मालवीय ने प्रबल रूप से वकालत की थी। मदन मोहन मालवीय अग्रणी राष्ट्रवादी तथा देशभक्त थे। वे आरंभ में एक स्कूल अध्यापक तथा बाद में व्यवसाय से वकील थे। Mohammedan Anglo Oriental College Aligarh की स्थापना किस वर्ष हुई थी? आंसर है ऑप्शन सी अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में। निम्न में से किसका कथन था, यूरोप की एक अच्छे पुस्तकालय की अलमारी का एक कक्षा भारत एवं अरब के समस्त साहित्य से ज्यादा मूल्यवान है? आंसर है ऑप्शन बी लॉर्ड मैकाले। दो फरवरी अठारह सौ पैंतीस को लॉर्ड मैकाले ने आंग्ल दल का समर्थन किया व उसने अंग्रेजी भाषा साहित्य की प्रशंसा करते हुए भारतीय भाषा व साहित्य की आलोचना की और कहा, यूरोप की एक अच्छे पुस्तकालय की अलमारी का एक कक्ष भारत एवं अरब के समस्त साहित्य से ज्यादा मूल्यवान है। निम्न में से कौन सा आयोग या कमीशन का संबंध शिक्षा सुधार से नहीं है? आंसर है इसका ऑप्शन डी सरकारिया आयोग। सरकारी आयोग सरकारिया आयोग जो है ये केंद्र तथा राज्य से संबंधित है। बाकी रैले कमीशन, सैडलर आयोग, हंटर आयोग, इन सभी का संबंध शिक्षा सुधार से है। महात्मा गांधी ने किस योजना में सात वर्ष से चौदह वर्ष तक के बच्चे के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था की थी? आंसर है ऑप्शन बी वर्धा योजना में। चार्ल्स वुड का आज्ञा पत्र कब प्रकाशित हुआ था? आंसर है ऑप्शन ए अठारह सौ चौवन में। निम्न में से किसे भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है?
आंसर है ऑप्शन ए, चार्ल्स वुड का डिस्पैच अठारह सौ चौवन को। चार्ल्स वुड का डिस्पैच अठारह सौ चौवन का गठन डलहौजी के कार्यकाल में हुआ था। इसे भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। तो ये थे थर्टी क्वेश्चंस का सेट। आपने कितना स्कोर किया कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हैं, फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि ये जो सीरीज़ है इसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।